Hello everyone, welcome back to let's learn with me. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class first की English Test Paper और ये सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट मैंने पहले शेयर किया हुआ है, तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा। और इसके साथ मैंने Math और Hindi की worksheet भी शेयर की है class first के लिए, तो उन्हें भी आप देख लीजिए, बहुत ही हेल्पफुल worksheets हैं और बच्चों के एग्जाम्स के पहले आप इनकी प्रैक्टिस जरूर कराएं, बहुत ही हेल्पफुल होते हैं ये बच्चों के एग्जाम प्रिपरेशन के लिए। वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आज की worksheet. सो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, choose the correct word to complete the sentences. यहाँ पर हमें कुछ नाउन वर्ड्स दिए गए हैं और इन नाउन वर्ड्स को डिस्क्राइब करने के लिए यहाँ पर कुछ एडजेक्टिव्स लिखे हैं। एडजेक्टिव क्या होते हैं? एडजेक्टिव वे वर्ड्स होते हैं जो नाउन या फिर प्रोनाउन की क्वालिटी या फिर डिसक्वालिटी को डिस्क्राइब करते हैं। तो यहाँ पर हमें नाउन वर्ड्स को रीड करना है और इनके लिए करेक्ट एडजेक्टिव वर्ड्स को चूज करके लिखना है। For example, first word is towel. तो यहाँ पर देखेंगे कि कौन सा वर्ड है जो इस नाउन वर्ड को डिस्क्राइब कर रहा है। यहाँ पर है funny, wet, lovely, hot, fast, dirty. So यहाँ पर करेक्ट वर्ड हो जाएगा वेट। वेट टावल यानी कि गीला तौलिया, तो यहाँ पर हम लिखेंगे wet. Next word is car. इसके लिए करेक्ट एडजेक्टिव वर्ड हो जाएगा फास्ट, यहाँ पर लिख देंगे फास्ट। नेक्स्ट यहाँ पर है शर्ट, तो इसके लिए करेक्ट वर्ड होगा डर्टी, डर्टी शर्ट, यहाँ पर लिख देंगे डर्टी। मिल्क, इसके लिए करेक्ट वर्ड हो जाएगा हॉट, हॉट मिल्क, यहाँ पर लिख देंगे हॉट। नेक्स्ट यहाँ पर है फ्लावर्स, तो इसके लिए करेक्ट वर्ड होगा lovely, lovely flowers. Next word यहाँ पर है स्टोरी, तो इसके लिए करेक्ट एडजेक्टिव वर्ड होगा फनी, यहाँ पर लिखेंगे फनी, ये हो जाएगा funny story. Next question we have, complete the sentences with the word from the box. यहाँ पर कुछ सेंटेंस लिखे हैं और इनके लिए यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, इनमें से करेक्ट वर्ड को चूज करना है और इन सेंटेंस को कंप्लीट करना है। For example, first sentence is I busy today, तो आई के साथ में यूज होता है एम का, यहाँ पर फिल करेंगे एम, तो ये सेंटेंस हो जाएगा complete, I am busy today. Next sentence is Rahul read and write, तो इसके लिए करेक्ट वर्ड हो जाएगा कैन, यहाँ पर फिल करेंगे can, Rahul can read and write.
Next sentence is it a new toy. तो यहाँ पर इट के साथ में यूज होगा इज का, ये हो जाएगा it is a new toy. Next है शी इज ईटिंग एप्पल। तो यहाँ एप्पल के साथ में एन का यूज होगा क्योंकि ए यहाँ पर वॉवेल है, तो यहाँ पर फिल करेंगे an. She is eating an apple. Next है यू प्लेइंग फुटबॉल। तो यहाँ यू के साथ में आर का यूज होगा, यहाँ पर फिल करेंगे are. You are playing football. Next question is join the words to make new words. यहाँ पर कुछ वर्ड्स लिखे हैं, इन्हें ज्वाइन करके एक नया वर्ड बनाना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एक ग्रैंड, तो देखेंगे ग्रैंड के साथ में यहाँ से कौन सा वर्ड ज्वाइन करेंगे कि एक नया वर्ड बनेगा। तो यहाँ पर है hen, ball, bee, father, apple. यहाँ पर हम ग्रैंड के साथ में फादर ऐड कर देंगे तो ये बन जाएगा ग्रैंड फादर। इसे मिला देंगे और यहाँ पर लिख देंगे ग्रैंड फादर। नेक्स्ट यहाँ पर है पाइन, तो पाइन के साथ में ऐड करेंगे एप्पल, तो ये हो जाएगा पाइन एप्पल, यहाँ पर लिख देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर है पी, इसके साथ में हैन मिला देंगे तो ये बन जाएगा पी हैन। यहाँ पर है फुट, इसके साथ मिलाएंगे बॉल तो ये बन जाएगा फुटबॉल। यहाँ पर है हनी, इसके साथ में मिला देंगे बी, तो ये बन जाएगा honey bee. Next question we have tick the correct action words. यहाँ पर कुछ सेंटेंस लिखे हैं, इन्हें केयरफुली रीड करना है और यहाँ पर एक्शन वर्ड्स लिखे हैं तो सेंटेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर करेक्ट एक्शन वर्ड को टिक करना है। फर्स्ट यहाँ पर है आई ड्रिंक ईट मिल्क, तो मिल्क को हम ईट नहीं करते, ड्रिंक करते हैं, तो यहाँ पर करेक्ट वर्ड हो जाएगा ड्रिंक, इसको टिक कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पर है Reena sing watch TV. TV को हम क्या करते हैं, वॉच करते हैं, सिंग नहीं करते, ये हो जाएगा correct. Neha jump sing a song, तो यहाँ पर करेक्ट वर्ड हो जाएगा सिंग। नेहा एक गाना गाती है, Neha sing a song. Next यहाँ पर है you are going jumping to the market, तो यहाँ पर हो जाएगा going. They sleep cry loudly, तो यहाँ पर हो जाएगा cry, they cry loudly. I eat drink bread, bread को क्या करेंगे, खाएंगे, पिएंगे नहीं, खाएंगे, तो यहाँ पर ईट करेक्ट वर्ड होगा, इसे टिक कर देंगे। Next question is circle the right words. यहाँ पर कुछ सेंटेंस लिखे गए हैं, इन्हें केयरफुली रीड करना है और सेंटेंस के अकॉर्डिंग करेक्ट वर्ड को सर्कल करना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है this these is my ball, तो यहाँ पर इज माई बॉल, इज का यूज हुआ है, तो यहाँ पर हो जाएगा करेक्ट वर्ड दिस. दीज के साथ में आर का यूज़ करते हैं। दीज यूज़ होता है बहुत सारी चीज़ों के लिए, जब एक से ज़्यादा चीज़ें हों तो वहाँ पर हम दीज का यूज़ करते हैं और एक चीज़ होती है तो वहाँ पर हम दिस का यूज़ करते हैं। So correct word will be this. इसे सर्कल कर देंगे। This is my ball. Next है that, these, is, book. Again यहाँ पर इज का यूज़ हुआ है तो यहाँ पर हम दैट को सर्कल करेंगे। दैट के साथ में इज का यूज़ होता है, दीज के साथ होता है आर का use. Next is these, this are toys. तो यहाँ पर दीज को सर्कल करेंगे, यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा these. These are toys. Next is those that are caps. यहाँ पर हम अगेन दोज को सर्कल करेंगे क्योंकि यहाँ पर आर का यूज़ हुआ है और आर हम यूज़ करते हैं दोज के लिए। This, these is an apple. यहाँ पर एक एप्पल की बात हो रही है, इज का यूज़ हुआ है तो यहाँ पर हम दिस को सर्कल कर देंगे। Next question is rearrange the group of words to make meaningful sentences. यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इन्हें रीअरेंज करके एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। फर्स्ट यहाँ पर है very house is my big. तो यहाँ पर हो जाएगा माई, पहले लिखेंगे my house is very big. Next है इज ब्यूटीफुल वेरी रिया। तो यहाँ पर हो जाएगा, पहले लिखेंगे रिया, इसके बाद आ जाएगा हेल्पिंग वर्ब इज, इसके बाद यहाँ पर आएगा वेरी, इसके बाद हो जाएगा beautiful. Riya is very beautiful. इसी तरीके से यहाँ पर है आर प्लेइंग वी फुटबॉल, तो ये हो जाएगा we are playing football. Next question is fill in the blanks with was और वर। यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, इनमें वॉज या फिर वर फिल करना है और इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। तो वॉज और वर के यूज़ के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, बहुत ही अच्छी वीडियो है, अगर आपने नहीं देखी तो उसे आप देख लीजिएगा। सो फर्स्ट सेंटेंस यहाँ पर है you reading a book. You के साथ में वर का यूज़ करते हैं तो यहाँ पर फिल करेंगे were. Next is Neetu eating food. तो सिंगुलर नाउन और ही she it के साथ में वॉज का प्रयोग होता है, यहाँ पर फिल कर देंगे was. Neetu was eating food. The boys playing, boys यहाँ पर प्लूरल नाउन है, प्लूरल नाउन के साथ में यूज करते हैं वर का, यहाँ पर फिल करेंगे were. She working hard, she के साथ में वॉज का यूज होगा, यहाँ पर फिल कर देंगे was. They singing a song, यहाँ पर दे के साथ में यूज होगा वर का, तो यहाँ पर फिल कर देंगे were. Next question is add S H to complete the words. यहाँ पर कुछ वर्ड्स लिखे हैं, इनमें एस एच को ऐड करना है और इन वर्ड्स को कंप्लीट करना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है I P, तो इसमें ऐड कर देंगे एस एच, तो ये बन जाएगा शिप। यहाँ पर है ओ पी, इसमें ऐड करेंगे एस एच, तो ये हो जाएगा शॉप।
फिर यहाँ पर है यू टी, इसमें ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा शट। इसी तरीके से यहाँ पर है एफ आई, इसके एंड में हम लगाएंगे एस एच तो ये हो जाएगा फिश। यहाँ पर लगाएंगे तो ये हो जाएगा विश। और यहाँ लिखा है डी आई, इसके एंड में लगाएंगे एस एच तो ये बन जाएगा dish. Next question is use a an to complete the sentences. यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस लिखे गए हैं, इनमें आर्टिकल ए या फिर एन का यूज़ करना है और इन्हें कंप्लीट करना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है इट इज़ कैट, तो सी यहाँ पर कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट के साथ में ए का यूज़ करते हैं, यहाँ पर फिल करेंगे a. It is igloo, igloo यहाँ पर आई वॉवल है तो वॉवल के साथ में यूज़ करते हैं एन का। It is an igloo. It is umbrella, तो यहाँ पर यू क्या है, वॉवल है, इसके साथ में यूज़ करेंगे एन का। इट इज़ हाउस, तो एच क्या है, एच है कॉन्सोनेंट, इसके साथ में यूज़ करेंगे a. It is a house.
तो ये थी आज की English worksheets. I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, तो इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे मेरे सभी नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाया करेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.